Mowgli का जंगल एडवेंचर नरम मुहिम जोई से भरपूर मौसीकी बजना शुरू हो जाती है। ये मंजर घने जंगल में धंधला जाता है जहां हम Mowgli, एक नौजवान लड़का, अपने जानवरों दोस्तों Baloo the रीछ, Bagheera panther और Kaa सांप के साथ एक बेल से दूसरी बेल पर खुशी से झूमते हुए देखते हैं। जंगल की दावत Mowgli और उसके दोस्त जंगल के दिल में एक पके हुए आम के दरख्त से ठोकर खाते हैं। वो जोश व खरोश से उसके इर्द गिर्द जमा होते हैं और Baloo की मदद से Mowgli सबसे ज्यादा रसीले आमों को तोड़ने के लिए ऊपर चढ़ता है। दरख्त के साए में उनकी दावत, हंसी और कहानियां बांटते हैं। दरियाए एडवेंचर जैसे जैसे दिन चढ़ता है, Mowgli तजवीज़ करता है कि वो तैराकी के लिए करीबी दरिया की तरफ जाएं। रास्ते में उनका सामना चंचल बंदरों और रंग बरंगे परिंदों से होता है। दरिया के किनारे पर Baloo Mowgli को तैरना सिखाता है, जबकि Bagheera और Kaa उनकी हरकत से खुश होते हुए साहिल से देखते हैं। पुरअसरार गार जंगल की गहराई में तलाश करते हुए Mowgli और उसके दोस्त एक पुरअसरार गार से ठोकर खाते हैं। दिलचस्पी से वो तहकीकात करने का फैसला करते हैं। अंदर वो कदीम हीरोग्लिफ्स और पोशीदा खजाने को दरियाफत करते हैं, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि वह अकेले नहीं हैं। गार शरारती बंदरों के खानदान का घर है। एक चंचल पीछा होता है जिसकी वजह से बहुत ज्यादा हंसी आती है। जंगल का जश्न जैसे ही सूरज गुरूब होने लगता है, Mowgli और इसके दोस्त कैंप फायर के गर्द जमा होते हैं। वो जंगल के ढोल की ताल पर गाते और नाचते हैं, अपनी दोस्ती और उनकी मुहिम जोई का जश्न मनाते हैं। जंगल में गूंजती हंसी की आवाज के साथ मंजर धुंधला जाता है। दी एंड नमूदार होता है, उसके साथ चहचहाते हुए क्रिकेट्स की आवाज आती है। एक आखिरी शाट में दिखाया गया है कि Mowgli और उसके दोस्त सितारों के नीचे इकट्ठे हो गए, जंगल के दिल में मवाद और महफूज।